मेरी रेसिपी से आसल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आई तो बल आइकन को दबाएं मेक शूर तो लाइकन सब्सक्राइब अब सलाम अलेकूम वीवर्स क्या हाल है आपके फिक्ठा के खेरियो से हैं तो आज हम आपके लिए जो डिश लेके आ रहे हैं मोस्त फेमस अरवियन डिश चिकन कापसा वह हम बनाएंगे कि अधिक स्टाइल से हम बनाएंगे थोड़ा सपना स्थमें अंदर भी टैच डाल देंगे क्योंके थोड़ा स्पाइस चाहिए होता है हम लोगों को तो उसे साब से तो अब मैं इसमें तेल डालने लगें सबस्टे पहले हम शुरू करते हैं मैं आपको स्टेबर स्टेब अब मैं इसके अंदर यह डालूंगी प्यास इतीन प्यास से बड़े वह मैं लिए क्यूंकि मेरे चावल हैं डेड़ कि लोगों दो मैंने रोल चिकन लिए साबुत पूरे वाले चिकन तोड़े मैं ज्यादा बनाऊंगी इसलिए उसे साब सारा यह मसाला दाल देंगों ती त्टेन बड़े प्यास बारी किटे वे अपने डाल दी को ना से सो सोते करेंगे अचान ज्यादिश्ट वर्लिया इसके इंदर मैं तीन टेबल स्पून भरके अदनादर का पेस्ट डाल देंगि कि अश्रादर का पेस हमने डाल दिया थोड़ा से इसको गूनेंगे और इसके साथ ही जो मैं इसके इंदर स्पाइस के इसमाल करूंगी वो मैं आपको बता देती हूं क्योंकि मैंने कपसा मसाला लिया है सौधी कपसा मसाला है अगर आप यह ले ले अगर डाले तो बहुत है मुझूद होते हैं और अलग से अगर अपना बना के डालेंगे तो फिर तमाम गरम मसाले जाते हैं वो सारे पीस के आप डालेंगे इसके अंदर चोटी लैची भी डालेंगे और थोड़ो से स्पाइस भी शामिल कर देंगे इस तरह से वो फिर बन जाएगा अब मैं इसके मैंने मसाला डाला और उसके साथ ही हम सब जलाची पीस लिए मैंने ये और ये मैं इसमें डालूंगी एक टेबल स्कून भरके क्योंकि हमारे राइस ज्यादा है चावर तो इसलिए डाल दिया वोड़ा से इसको हिलाते हैं और साथ ही इसके अंदर मैं डालूंगी एक अधर दो अधर चॉप हुए वे टेमाटर अधर दो अधर चॉप हुए वे यह हम डालें इसके अंदर आधा ग्लास पानी मैंने इसके अंदर डाल दिया था ताकि टिमाटर फोड़े से नरम हो जाए अब इसके अंदर मैं एक टेबल स्कून रड़ चिली नाल मिच यह ऑप्शनल है आप डाले ना डाले अरबियन में तो हड़ नहीं जलती लेकिन मैं अपने लिए हम लोग डाल तो यह मैं एक टेबल स्कून डालूंगी खोड़ी सी यह मैंने डाल दिया और साथ ही हम डालेंगे इसके अंदर लेमन जीस्ट मैंने निकाल के रखा वागों मैं इसके अंदर डालती हूं उसको ऐसा है कि आपने एक लेलेना है ऐसा जीस्ट बनाने के लिए और उसको अपने ऐसे आपने एक अदूकश ले लेना और उसके उपर इससे आप ऐसे करेंगे यह देखे तो यह जीजी सिस्ट ने एक पूरे लैमन का बना लेंगे इसके अंदर से 1 टेबल स्कून बरके निकलाता है इस तरह देखे इस निकला गए इसना मैंने यह बना के आसके नदर निकल जाए देखे इस निकला करेंगे यह दुछे। निकल जयाए यह देखें यह लेखनय कि लेखन पूरा is जब चिकन दालें था कि अशली हम आम दोड़ा बूस के अनलेंगे अब इस चि emple हम उनाय जाकृएं अपको पूटा तो अकल हम इसको थोड़ा में बहुनते हैं मिलारवान रही है अच्छे से इसको बहून लें एसको मुसाले को यह देखें इससरह सब्सक्राइब हो जाएगा दो 2 Lemon मेंने सापुड दाले कि दो ही डाले मुंकि टो चिकन एक लिख आप इसको आप लुब आप इसद ंतंक के दालते हैं राक मैं ए States कि यह मैंने जैसे रज़ कले लिए यह दे को है सांक आप इ Arabia को कि आ место कार चार पीस कर लें बड़ी मोटे व्हांट्य की दाले करें इस तरह से दालेंगे और इसको फिर हम अभी थोड़ा सा घूनेंगे पांच से दस मिनट और फिर मैं इसके अंदर पानी दाल दूँगी व्लावाद नहीं यह देखें चिकन मैं इसके अंदर दाल दिये थे बाहर के चमश से इसको इलाना और चिकन को थोड़ा सा पलट मैंने इनको थोड़ा सा पलट लिए अब मैं इसको पांच मिन्ट के लिए कवर करके रख दूँगी और उसके बाद में इसको पानी जाल के थोड़ा सा मिसको गलाएंगे हलकी आज पर थोड़ा सो रख देंगे ताकि अच्छे से यह थोड़ा यह नहीं के सोते हो जाए अब मैं के चिकन जो है कि अधिक काफी हद तक चिकन जो है वह सौते हो गये है अब मैंसके अंदर पानी डाल के इसको फ़ड़ा छोड़ा दोंगी हुआ है व्यां इसके अंदर हमें लेमन डालेगी यह लेमन लिए इसको काट के चिकन के अंदर इसना मैं यह डालूंगी आखे थोड़ा साथ यह देखे इसना से यह डाल दिया चिकन को थोड़ा हम पलट लेंगे अब टौट लेंगे डे इसना से एक साइद से विपढ़ गया दूसे साइड से भी थोड़ासा यह घुर अब इसना से यह अब मैं इसका पानी डाल दूंगी तक हम तौश्रबा बनाएंगे इसके अंदर मैंने 6-8 ग्लास मैंने पानी डाल दिया तुम्सकों चावल है अब इसके अंदर 10-15 मिन तक हम इसको कुप करेंगे ताकि जो चिकन का जो अरक है सारा वो शौरबे के अंदर चला जाए उसके बात मैं चावल डालूगी चिकन निकाल के दैन हम इसको घ्रिल अब मैं इसको ढख देती हूं 10-15 मिन तक हम इसको फिर चिकन को निकाल लेंगे बिसमिल्लाहमान रहीम अब यह देखें 15 मिनिट के बाद अब मैंने इसका धक्कन उठा दिया है चिकन जो हो गल गया है और इसका सारा सूप जो है वो निकल गया वो है अब यहां से निकाल के बेक करने के लिए हम चैनल के आप तुछ करने के लिए मत्र हम अल्मों भुं आफेश्य के फैसे के लिए लगाओंगे ताकि इसको कलर आजया बस अच्छा सा निकाली इसे बेकिंग ट्रेय में राख लिए और इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने मुझाप साम साला जो था वो तोड़ा च्छड़क दिया इसके उपर लगा देती हूं उपर नीचे के दोरों ग्रेल अन करके हम इ इस भी तियार हो जाए है कि यहाइस है मैंने दो के साफ़क रखे दूंके चावल मैंने ज्यादा लिये थे डेर कुले चावल है हमारे और अ इस तरह से अब आपक चावल में नमक चाग कर लेती हूं इस में आर्माद नहीं दो गाजने मैंने ले लिए इनको अच्छे जाने मैंने कड़ू कश कर लिया कड़ू करके हम यह भी इसके इंदर डालेंगे आपसा के अंतर यह भी डलती है जाजरें भी यह हमने डाल दी आप ज़रूर इस रेस्पी को बनाएं इंशालला यह बहुत अच्छी मज़ेगी बनती है अरभियन डिश है सौधी डिश और बड़ी ही मज़ेगी टेस्टी बनती है और मेरे चैनल को लाइक करें लिए नमक बिल्कुल ठीक है अब हम इसको लगाते हैं दम पे अब यह दम पर लगा दूंगे इसको जब तक चावल गल जाए दूसरी तरफ हमने जुसरी तरफ हमने लिया है इसके अंदर यह मैंने लिए हैं किशमिश रेजिंस बॉलते हैं वह सब नख कर दालेंगे तोड़ा नटस दालेंगे गजिए इसके लाएं ये टीन के डालेंये लाक एटी ये तीनु चीजर्बितğίν जालेे हैं उसके इसको रीब Time कर लाएंगे। फिर हम जब चावल कियार हो जाएंगे राइस हमारे उसके उपर फिर मैं ये डालूंगी most famous dish विखाई मज़दार बनती है आप जरूर बनाएं इसको जी चिकन माशला बेख हो गया तो ओवन में बंद कर दिया था यह देखें अच्छे से मतलब यह ग्रेल हो गया इसके उपर अच्छा सा माशला कलर आ गया सारा यह बिस्मिल्ला रहीं यह मैंने लिया इसके अंदर में आप यह स्पेशल अरेवियन राइस जो कफसा राइस है वह में डालूंगी इसके बहुत अच्छे से इनको दम भी आ गया है यह मैं इनको निकालती हूं कि एक एक चाव लिसा से अलग हो गया माशला बिल्कुल यह देखें माशला से यह मैं इसना से निकाल लेती हूं यह अब हम इसके ऊपर रखेंगे चिकन देन हम बाद में और राइस के अंदर डालेंगे इसके उपर डालेंगे अब मैं इसके उपर रखते हैं यह को अचे बिल्कुल साबुट उसकी तरह भी खराब नहीं हुआ अब मैं इसके ओपर और फोड़े सा राइस डालूंगी अब मैं इसके ओपर फोड़े से और राइस डालेंगे साइडों पर इस साथे करके अब मैं इसके ओपर फोड़े डालूंगी इससरा से आप ऊपर फोड़े डाल दें बहुत ही आला और बज़ेदार बिल्कुल रेडी है तो बहुत ही आला बज़ेदार पुश्पू भी बहुत अच्छे के सब्यारी है इसके ओपर मैं फोड़ा सा काड़म पौडर जो है वह फोड़ा सा डाल देती है और फोड़ा इसको जाएके को हम मज़ेदार सब करते हैं तो इसी तरह आप मेरे रेस्पी को फोलो करें बनाएं प्यास ने एक जाएं प्यास और साथ मेरे टमाटर की जट्थी बना कर रखी वह आप इसके सब्सक्राइब कर सकते हैं बहुत ही मज़ेदार मेरे रेस्पी को फोलो करें बनाएं मेरे चैनल को सब्सक्राइं मेन चाहला और अची सी रस्पी स्म बनाते रहेंगी और तक तक ली जाजब दींदावाते हैं झाल झाल